नमस्कार, आज की परिचर्चा में आप सभी का स्वागत है। प्रस्तुत अध्ययन का विषय है सामंतवाद, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद। इन तीनों अवधारणाओं को हम तीन भागों में अध्ययन कर रहे हैं। पहले भाग में हमने सीखा कि हमें सामंतवाद, साम्राज्यवाद व उपनिवेशवाद का अध्ययन क्यों करना चाहिए। फिर देखा कि सामंतवादी व्यवस्था क्या है, राष्ट्रवाद से इसका क्या संबंध है। यह भी सीखा कि वे कौन से कारक थे जिसके कारण सामंतवाद का पतन हुआ। हम दूसरे भाग में साम्राज्यवाद की अवधारणा को समझने की कोशिश करते हैं। आज के व्याख्यान का विषय है साम्राज्यवाद। इस व्याख्यान में हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि साम्राज्यवाद क्या है, सैद्धांतिक रूप से इसकी व्याख्या कैसे की जाए। इसके अतिरिक्त हम यह भी जानेंगे कि साम्राज्यवाद कैसे विकसित हुआ, साम्राज्यवाद के विभिन्न रूप क्या हैं। वर्तमान युग वैश्वीकरण के नाम से जाना जाता है। यह भी देखना आवश्यक है कि क्या साम्राज्यवाद व वैश्वीकरण में कोई संबंध है। इसके बाद साम्राज्यवाद व उपनिवेशवाद में अंतर की चर्चा करते हुए उपनिवेशवाद के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करेंगे। आज के हमारे विषय विशेषज्ञ हैं डॉक्टर शिवपूजन प्रसाद पाठक, जो वर्तमान में भारती कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर हैं, और मैं हूं साक्षी मांडवाल। आज हम जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे वह इस प्रकार है। परिचय, साम्राज्यवाद का सैद्धांतिक पक्ष, साम्राज्यवाद के कारक, साम्राज्यवाद का ऐतिहासिक अवलोकन, साम्राज्यवाद के विभिन्न रूप, साम्राज्यवाद और अंतर्राष्ट्रीयतावाद, साम्राज्यवाद और वाणिज्यवाद, नव साम्राज्यवाद, वैश्वीकरण और साम्राज्यवाद। स्वयं को विस्तारित करना मानव का स्वभाव है। प्रत्येक व्यक्ति समाज में यश और सम्मान चाहता है। इसे व्यक्ति शक्ति के माध्यम से अर्जित करता है। शक्ति आध्यात्मिक और भौतिक दोनों रूपों में हो सकती है। यह विचार समाज और राज्य के संबंध में लागू होता है। किसी राज्य का निर्माण वहां का निवासी ही करता है। साम्राज्यवाद राज्य के स्तर पर भौतिक पदार्थों को संग्रहण करने वाली मनोवृत्ति का द्योतक है। प्रत्येक राज्य अपनी सीमाओं की वृद्धि, धनार्जन और संपत्ति का अधिग्रहण करना चाहता है। विजय की लालसा और शक्ति की होड़ साम्राज्यवाद के विस्तारक हैं। यह इच्छा सभी युगों की सभी सभ्यताओं और सभी अवस्थाओं में रही है। इसके स्वरूप भले ही परिवर्तित होते रहे हैं, लेकिन प्रस्तुत विषय के संदर्भ में साम्राज्यवाद का अध्ययन राष्ट्र राज्यों के दृष्टिकोण से जानना है। साम्राज्यवाद राष्ट्रवाद का विकृत रूप है। इसमें आर्थिक शोषण और राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित किया जाता है।
साम्राज्यवाद शब्द अंग्रेजी के इंपीरियलिज्म शब्द का अनुवाद है, जो कि लैटिन शब्द एम्परेटर से उत्पन्न हुआ है। इंपीरियलिज्म शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग फ्रांस में हुआ था। 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में इसका प्रयोग ब्रिटिश उपनिवेशवाद के संदर्भ में होने लगा, जो कि एक भावनात्मक शब्द है। साम्राज्यवाद की उत्पत्ति के कारणों व इसके विश्लेषण को लेकर तीन विचार या मत सामने आते हैं। पहले समूह को उग्र उदारवादी संप्रदाय के नाम से जाना जाता है। इसके समर्थक जे ए हॉब्सन है। हॉब्सन के अनुसार विदेशों में साम्राज्यवादी विस्तार का एक प्रमुख कारण था देशी विनिर्माण में पूंजी का अवरुद्ध हो जाना। घरेलू बाजार में उपभोग सीमित था क्योंकि काफी बड़ी संख्या में लोग निम्न आय वर्ग के थे, इसलिए वे सामान की बढ़ी हुई आपूर्ति की खपत नहीं कर सकते थे। बड़ी फर्में जोखिम उठाने तथा निरर्थक अति उत्पादन से बचती थी। इन दोनों कारकों से आय के असमान वितरण तथा इजारेदारी आचरण का परिणाम हुआ कि अपने देश की सीमाओं के बाहर निवेश के नए अवसरों तथा नए बाजारों की तलाश करें। द्वितीय मत में साम्राज्यवाद पर मार्क्सवादी विचार आते हैं। मार्क्सवादी संप्रदाय के अनुसार साम्राज्यवादी दर्शन पूंजीवाद प्रणाली में ही अंतर्निहित है और इस प्रणाली को नष्ट करके ही साम्राज्यवाद समाप्त किया जा सकता है। साम्राज्यवाद पूंजीवाद की अंतिम अवस्था है। यह पूंजीवाद के विकास का वह चरण है जब एकाधिकार एवं वित्तीय पूंजी का प्रभुत्व सीमित हो जाता है, जिसमें पूंजी निर्यात का सुनिश्चित महत्व मिल जाता है। पूरी दुनिया को अंतर्राष्ट्रीय न्यास में बांटने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। इस प्रकार पूंजीवादी शक्तियों के बीच संपूर्ण विश्व विभाजन का चक्र पूरा हो जाता है। साम्राज्यवाद के संबंध में लेनिन के विचार यूरोप में सर्वहारा वर्ग की क्रांति की तैयारी के संदर्भ में पेश किए गए हैं। तीसरे मत को साम्राज्य का ऐतिहासिक संप्रदाय के नाम से जाना जाता है। इसके समर्थक जोसेफ शुम्पीटर हैं। शुम्पीटर के अनुसार साम्राज्यवाद पूर्व पूंजीवाद युग का अवशेष है। इसकी उत्पत्ति की जड़ में तीन कारक थे। पहला, मानव जाति का युद्ध एवं विजय के प्रति सहज झुकाव। दूसरा, युद्धों तथा युद्धों को जन्म देने वाले साहसिक क्रियाकलापों के समाप्त हो जाने के काफी समय बाद तक इन मनोवृत्तियों का जारी रहना। तीसरा, उन प्रवृत्तियों को कायम रखने में शासक वर्गों के निजी स्वार्थ। साम्राज्यवाद पूंजीवाद का स्वाभाविक विकास नहीं है।
साम्राज्यवाद अपने पहले चरण में, जिसकी शुरुआत पंद्रहवीं सदी में हुई थी, वाणिज्यवादी है। यह व्यापारिक पद्धति पर आधारित है। इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार था और इसकी नीति आर्थिक शोषण की थी। साम्राज्यवाद अपने दूसरे चरण में, जिसे मूलतः 1871 से माना जाता है, राजनीतिक शोषण भी शामिल हो गया। साम्राज्यवाद के विस्तार होने के कई कारण हैं। साम्राज्यवाद के सबसे अधिक मौलिक कारणों में से एक है आर्थिक कारण। भौगोलिक खोज, औद्योगिक क्रांति, परिवहन एवं संचार का विकास, जनसंख्या की समस्या आदि बिंदुओं के आधार पर साम्राज्यवाद के आर्थिक पक्ष की व्याख्या की जा सकती है। भौगोलिक खोज से यूरोप के लोग भारत, अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया से परिचित हुए। औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप विशाल पैमाने पर वस्तुओं का उत्पादन होने लगा। इतने बड़े स्तर पर होने वाले वस्तुओं के उत्पादन ने कई चुनौतियों को जन्म दिया, जैसे कच्चे माल की पूर्ति व उत्पादित वस्तुओं की बिक्री हेतु बाजार की सुविधा। साम्राज्यवाद इस उद्देश्य के लिए उपयुक्त सिद्ध हुआ। साम्राज्यवाद के प्रसार में परिवहन तथा संचार सेवाओं के विकास ने भूमिका निभाई। जनसंख्या वृद्धि ने अधिक रोजगार और खाद्यान्न मांग की। एशिया, अफ्रीका व अमेरिका में साम्राज्यवाद इसी का विस्तार था। विस्तारवाद की आकांक्षा व उग्र राष्ट्रवाद के संदर्भ में राजनीतिक कारणों का विश्लेषण किया जा सकता है। साम्राज्य विस्तार का प्रश्न प्रतिष्ठा एवं सम्मान का तार्किक मापदंड था। प्रत्येक यूरोपीय देश अपने साम्राज्य का विस्तार कर अपनी जनता का मनोबल ऊंचा करने के प्रयास में गंभीर रूप से संलग्न हो गए। यह धारणा बनी कि महान शक्ति का दर्जा पाने के लिए उपनिवेश का होना नितांत आवश्यक है। ब्रिटेन, फ्रांस, सोवियत संघ, जर्मनी, इटली, बेल्जियम, यूरोपीय देशों ने साम्राज्य विस्तार में अत्यधिक तीव्रता दिखाई। साथ में आर्थिक हितों की रक्षा के लिए सैनिक सहयोग आवश्यक हो गया था। जैसा पहले उल्लेख किया जा चुका है कि साम्राज्यवाद अपने प्रारंभिक अवस्था में वाणिज्यवादी है, लेकिन राजनीतिक शोषण इसकी दूसरे अवस्था में शामिल होता है। साम्राज्यवाद के समर्थन में कभी-कभी धार्मिक और मानवतावादी तर्क भी दिए जाते हैं। सत्रहवीं सदी में धर्म प्रचार साम्राज्यवाद का एक महत्वपूर्ण कारण था। साम्राज्यवादी देशों की मानसिकता यह थी कि विश्व में सिर्फ साम्राज्यवादी देश ही सभ्य है, शेष विश्व को सभ्य बनाने की जिम्मेदारी इन देशों ने स्वयं ले ली थी। इस सोच को व्हाइट बर्डन रेस के नाम से जाना गया। विश्व की हीन जातियों को सभ्य बनाना यूरोपियों का कर्तव्य है, इस भाव से उन्होंने अपने आप को प्रचारित किया। ईसाई मिशनरियों ने इस कार्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
वैचारिक दृष्टिकोण से श्वेत मनुष्य का आभार दर्शाया गया। वर्तमान समय में भी सांस्कृतिक साम्राज्यवाद की स्थापना का प्रयास किया जा रहा है, जो मूलतः पश्चिमी देशों के मूल्यों, भाषाओं और विचार को तरजीह देता है। साम्राज्यवाद का विस्तार केवल आर्थिक कारणों से नहीं हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हम वैचारिक साम्राज्यवाद की लड़ाई देखते हैं। वह शीत युद्ध का समय था जब दो विचारधाराएँ, पूंजीवाद और साम्यवाद, अपने वर्चस्व स्थापित करने के लिए एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिकी देशों में संघर्ष कर रही थी। शीत युद्ध का समय पूर्ण रूपेण वैचारिक प्रभुत्व की स्थापना का संघर्ष था, जो शीत युद्ध की समाप्ति के बाद समाप्त हुआ। साम्राज्यवाद का विकास विभिन्न अवस्थाओं से गुजरा है। प्राचीन समाज से लेकर आधुनिक समाज में यह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहा है। इस पर किसी एक देश का प्रभुत्व नहीं रहा। साथ में साम्राज्यवाद का वैचारिक पक्ष भी है। साम्राज्यवाद की स्थापना विचारधारा के आधार पर भी की गई। हमें साम्राज्यवाद को आधुनिक धारणा में समझना है, लेकिन इसके विकास को संक्षेप में अवलोकन करना भी आवश्यक है, क्योंकि यह पंद्रहवीं शताब्दी से शुरू होकर 1950 तक विकसित होता रहा। अब हम इसको विचारधारा के आधार पर समझने की कोशिश करते हैं। प्रतिष्ठा में वृद्धि की आकांक्षा मनुष्य की सदैव से एक बहुत पुरानी इच्छा है। भारत, चीन, मिस्र और सीरिया के प्राचीन साम्राज्य इस लालसा से अभिभूत थे। यूनानी राज्य भी बराबर शक्ति बढ़ाने के लिए संघर्षरत रहे थे और वे अपने लक्ष्य की सिद्धि हेतु सैनिक बल और कूटनीतिक चतुरता का भी प्रयोग करते थे। अपनी इन्हीं निर्बलताओं के कारण वे सिकंदर महान के समक्ष परास्त हो गए, जिसने कालांतर में एक बहुत बड़े साम्राज्य की स्थापना कर ली। ऑटोमन साम्राज्य की रचना हुई, जिनके बाद चीन और भारत के मध्ययुगीन साम्राज्य बने। राष्ट्र राज्य और संप्रभु इकाइयों के दृष्टिकोण से हम साम्राज्यवाद का विकास निम्न अवस्थाओं में देख सकते हैं। सर्वप्रथम पुनर्जागरण और सुधारवादी आंदोलन के फलस्वरूप पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में पश्चिम यूरोप में ऐसे अनेक आविष्कार हुए जिनके कारण ये संभव हो सका कि पश्चिमी यूरोपियन राज्य समुद्र पार देशों पर पहले से अधिक सैनिक और राजनीतिक नियंत्रण कर सके। ये आविष्कार थे बारूद, मुद्रण, बैंकिंग, व्यापार आदि। प्रौद्योगिक ज्ञान यूरोपियन देशों के लिए हितकर सिद्ध हुए। सरकार ने भी लाभ के इच्छुक व्यापारियों, ईसाई धर्म में अधिक से अधिक दीक्षित करने की इच्छा रखने वाले पादरियों, नए नए देशों को खोजने की आकांक्षा रखने वाले, कीर्ति और विपुल धनराशि चाहने वाले साहसी व्यक्तियों को खूब प्रश्रय दिया। धीरे धीरे स्पेन, पुर्तगाल, नीदरलैंड, फ्रांस और इंग्लैंड ने एशिया, अफ्रीका व अमेरिका में बड़े बड़े साम्राज्य बना लिए।
द्वितीय अवस्था में हम साम्राज्यवाद को विघटित होने तथा नए नए क्षेत्रों में विस्तार के परिप्रेक्ष्य में देख सकते हैं। इस अवस्था की सबसे बड़ी विशेषता यूरोप में औद्योगिक क्रांति का होना। रूस और अमेरिका में कृषि के विस्तार व राष्ट्रवाद के उदय ने साम्राज्यवाद के समीकरण को परिवर्तित कर दिया। ब्रिटेन का अमेरिका से उपनिवेश समाप्त हो गया। स्पेन और पुर्तगाल को लैटिन अमेरिका क्रांति में अपने पश्चिमी साम्राज्यों से हाथ धोना पड़ा। औद्योगिक क्रांति ने पश्चिमी देशों के हाथ में ऐसे उपादान का काम किया जिससे उपनिवेश विजय करने के नए नए साधन उनके हाथ में आ गए तथा वे इतने लंबे पैमाने पर प्रशासन करने की क्षमता अपने हाथ में रखने लगे जो इसके पहले राज्यों के लिए संभव नहीं था। पश्चिमी पूंजीपतियों के लिए संसार के पिछड़े हुए प्रदेश जिनके पास मानव श्रम या प्राकृतिक स्रोतों की कमी नहीं थी, अपितु जो प्रौद्योगिक व व्यापारिक रूप से पिछड़े हुए थे, अच्छे शिकारगाह बन गए। इनमें प्रतिद्वंद्वात्मक क्षमता का अभाव था। सन 1880 से 1914 तक साम्राज्यवाद की तीसरी दशा थी। इस काल में साम्राज्यवादी देशों ने शेष संसार को आपस में बांट लिया। एक ही पीढ़ी में इतने बड़े बड़े औपनिवेशिक साम्राज्य कायम हो गए जितने पिछली तीन शताब्दियों में भी नहीं बने थे। ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, अमेरिका, जापान, पुर्तगाल और बेल्जियम ने अपने बड़े बड़े साम्राज्य स्थापित कर लिए। इस काल में गैर यूरोपियन लोगों से सारी भूमि छीन ली गई। यही नहीं, उनकी स्वतंत्रता का भी हनन हुआ। सन 1914 में जर्मनी और इटली दो ऐसी शक्तियाँ थी जो असंतुष्ट थी और संसार में अपने लिए भी स्थान मांग रही थी। यह असंतोष युद्ध के रूप में भड़क उठा और यह युद्ध 1918 तक चलता रहा। सन 1920 से उन्नीस सौ उनतालीस तक जर्मनी, इटली और जापान में फ्रांसीवादी आंदोलन एशिया के पिछड़े देशों के मूल्य और चीन के मूल्य पर पनपता रहा। इटली ने 1935 में एबिसीनिया पर कब्जा किया। जर्मनी ने भी दुनिया को हिला देने वाले ढंग से सन 1935 से 1945 के बीच नए नए क्षेत्रों को हड़पा। जापान ने 1931 में चीन के कुछ भाग को जीत लिया और कुछ को 1937 के बाद। यह साम्राज्यवाद अपने ढंग का नया था। यद्यपि इसकी नींव विचार जगत में दांते, मैकियावेली, हॉब्स, रूसो, हीगल और बोसांके ने डाली थी और जिसे बाद में हिटलर और मुसोलिनी ने संपूर्ण किया था। सन 1945 में जब युद्ध समाप्त हुआ तो समस्या का समाधान पहले से भी अधिक कठिन हो गया। अमेरिकन लेवायथन और रूसी दैत्य ही अखाड़े के स्वामी थे। शीत युद्ध के दौरान साम्राज्यवाद का आयाम वैचारिक हो गया था। वर्तमान समय में इसको विकसित और विकासशील देशों के संदर्भ देखा जाता है।
साम्राज्यवाद को कई रूपों में व्यक्त किया जा सकता है। यह विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरा। साम्राज्यवाद अपने ज्वलंत रूप में 19वीं सदी के उत्तरार्ध और 20वीं सदी के पूर्वार्ध में उभरा और पूरे विश्व शांति के लिए खतरा बन गया। यूरोप। यह तो हम देख ही चुके हैं कि 19वीं शताब्दी के अंतिम चतुर्थांश का साम्राज्यवाद औद्योगिक क्रांति से प्रेरित था। इसका अर्थ था यांत्रिक विकास और बड़े पैमाने पर उत्पादन। अतः इस साम्राज्यवाद को सस्ते कच्चे माल की तथा बाजारों की आवश्यकता थी। नए बाजार और नए प्राकृतिक संसाधन की खोज ने यूरोप के साम्राज्यवाद को प्रेरित किया। पश्चिमी राज्य पहले संसार के उन देशों में व्यापार करना आरंभ करते थे जो प्राकृतिक साधनों की दृष्टि से संपन्न किंतु सैनिक, राजनीतिक और औद्योगिक दृष्टि से बहुत पिछड़े होते थे। वे ऐसे देशों में धीरे-धीरे अपनी पूंजी लगाते थे। इसके बाद अपने हितों की रक्षा करने के लिए फौजें भेजते थे। प्रतिद्वंदियों का या तो कूटनीति से अथवा युद्ध से सामना किया जाता था। यदि अधीन प्रजा विद्रोह करती थी तो उसे निर्दयता से कुचल दिया जाता था। उनकी यही पद्धति उपनिवेश की स्थापना में सहायता करती थी, जिसको हम अगले भाग में विस्तृत रूप से समझेंगे। ब्रिटेन, फ्रांस, पुर्तगाल, स्पेन जैसे देशों ने इस प्रकार के साम्राज्यवाद की नींव रखी थी। फासीवाद। फासीवाद विशुद्ध रीति से राष्ट्रीयतावादी है तथा वह राज्य से बड़ी कोई शक्ति नहीं मानता। एक ओर तो वह चाहता है कि राष्ट्र राज्य जनता के हितों की अधिक से अधिक रक्षा करेगा और दूसरी ओर वह व्यक्तिगत और सामूहिक रीति से यह आशा करता है कि प्रत्येक नागरिक राज्य के लिए काम करेगा। उसका नारा है, राज्य के बिना कुछ भी नहीं है, राज्य के विरुद्ध कुछ भी नहीं है, राज्य के आगे कुछ भी नहीं है। लेकिन ऐसा राज्य फिर केवल अपने अस्तित्व का ही ध्यान रखेगा, वह अन्य किसी भी राज्य के अधिकार का कोई ध्यान नहीं रखेगा। दूसरे राज्य उसकी दृष्टि से व्यर्थ होंगे, इसलिए वह उन पर आक्रमण करेगा। ऐसा राज्य यह स्वाभाविक है कि हिंसा पर आधारित हो। किसी राज्य पर कब्जा करते समय या अपनी शक्ति संगठित करते समय ही ऐसे राज्य में हिंसा करने का प्रश्न नहीं उठता, अपितु हिंसा तो फांसीवादी विचारधारा का एक अनिवार्य तत्व है। मुसोलिनी के कथानुसार फांसीवाद ना तो शाश्वत शांति में विश्वास ही करता है और ना इसे वांछनीय ही समझता है। उसकी दृष्टि में जीवन सतत संघर्ष है और वह इस बात का याचक है कि लोग श्रद्धा और शक्ति के उपासक बने, विवेक से कोई काम न ले। मुसोलिनी अपने अनुयायियों से कहता था कि वे अपने मस्तिष्क से नहीं अपितु अपने रक्त से सोचें। इसका सीधा साधा मतलब ये है कि सोचे बिल्कुल ही नहीं।
फांसीवादी साम्राज्यवाद की कोशिश यह थी कि पहले शत्रुओं में से किसी भी एक को झूठे वादे करके फोड़ लो, जर्मनी के आसपास के देशों में सहायक नाजी आंदोलन छेड़ दो तथा नाजी सहायकों से उस देश के निवासियों को वहां की सरकार के विरुद्ध उकसा दो और ऐसी स्थिति उत्पन्न कर दो जो तुम्हारे अनुकूल हो। मुसोलिनी ने इसी प्रविधि का स्पेन में, हिटलर ने ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया में और जापान ने मंचूरिया में प्रयोग किया। यह तरकीब प्रजातंत्रवादी देशों में विध्वंसात्मक कार्रवाइयाँ करने में बड़ी कारगर होती है। राजनीतिक संस्थाओं और आतंकवादी कार्रवाइयों को राजनीतिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयुक्त करो और बिना किसी घोषणा के लड़ाई छेड़ दो। महत्वपूर्ण सूचनाएं गुप्तचरों द्वारा प्राप्त करो। इसके बाद एक बार जहां धावा बोला कि सब स्रोतों से सहायता प्राप्त करो। द्वितीय विश्व युद्ध का कारण फांसीवादी साम्राज्य ही था। अमेरिका। अमेरिका ने पूंजीवादी व्यवस्था को परिभाषित किया है। यह पूंजीवादी व्यवस्था अगवा देश है। इसने अधिकतर अपनी ताकत का प्रसार अर्थ के माध्यम से किया है। यह अल्प विकसित देशों के आर्थिक और राजनीतिक नियंत्रणों के लिए वहां की सरकारों को लंबी लंबी रकमें ऋण देता रहा है। जो सरकार ऋण देती है वह पूंजी लगाने वालों को भेज देती और पूंजी लगाने वालों के जरिए ऋण देने वाली सरकार अपने स्वार्थ सिद्ध करती थी। पूंजी उधार देने वाले बैंकर पहले रकम उधार देते थे और जब वे यह देखते थे कि उनकी पूंजी को कुछ खतरा है तो यह खतरा चाहे दिवालियापन से हो या स्थानीय विद्रोहों से, तो वे अपनी सरकार से सैनिक सहायता दिए जाने की याचना करते थे। सेना पहुंचती और वह पूंजीपति देश के स्वार्थों को सिद्ध करती थी। कभी-कभी तो बैंकरों को ऐसे ऋण देने के लिए प्रोत्साहित भी किया जाता था जिससे वह स्थिति उत्पन्न हो सके कि ऋणग्रस्त राज्य में फौजें भेजी जा सके। ऐसे कार्यों के लिए कूटनीतिक सहायता की व्यवस्था की जाती थी। फलतः कभी-कभी तो ऋणग्रस्त राज्य अपनी नौसेना गिरवी रख देता था। कभी सीमांत कर उगाहने का ठेका बैंकर देश की सरकार को दे देता या फिर कभी ऋणग्रस्त राज्य बैंकर देश का संरक्षित प्रदेश बन जाता था। यह प्रक्रिया डॉलर कूटनीति या डॉलर साम्राज्यवाद कहलाती है। अमेरिका ने विशेष रूप से इस पद्धति का प्रयोग किया है। मार्शल योजना हमारे समय में डॉलर साम्राज्यवाद का ज्वलंत उदाहरण है। सोवियत संघ साम्राज्य विस्तार का उसका भी एक अपना तरीका था। सोवियत संघ ने भी जॉर्जिया, यूक्रेन और श्वेत रूस के स्वशासन के आंदोलन का निर्ममता से दमन करके आत्मनिर्णय के सिद्धांत का हनन किया है। रूस में किसी राज्य के विलगीकरण का आंदोलन करना देशद्रोह है, यद्यपि विधि के अनुसार ऐसा करने की अनुमति है।
सोवियत रूस ने पोलैंड, लिथुआनिया, लाटविया और एस्टोनिया पर हमला करके उनको हड़प लिया है। सन 1945 के बाद रूस ने पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया और रोमानिया आदि में लोगों को क्रांति करने के लिए भड़काया। रूस विभिन्न देशों के साम्यवादी दलों को धन की सहायता देता था। साम्यवादी साहित्य को सस्ते से सस्ते मूल्य में बेचकर अपना प्रचार करता रहा। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया और साम्राज्य के बल पर स्थापित राष्ट्रीय एकता भी विखंडित हो गई और ये देश स्वतंत्र हो गए। साम्राज्यवाद के विपरीत एक सोच हमेशा मानव समाज में थी कि कैसे विश्व शांति बनी रहे और कोई भी देश किसी देश के लिए खतरा न बने। यही सोच अंतर्राष्ट्रीयतावाद के नाम से जानी जाती है। साम्राज्यवाद की बहुत सी अवस्थाएँ और बहुत से पक्ष होते हैं। हर अवस्था में साम्राज्यवाद युद्ध की ओर ले जाता है। साम्राज्यवादी शोषण के लिए आपस में ही लड़ने लगते हैं। इन शक्तियों के आपसी संघर्ष के कारण अंतर्राष्ट्रीय शांति भंग होने की आशंका बनी रहती है। प्रथम व द्वितीय विश्व युद्ध इसी प्रवृत्ति के उदाहरण हैं। इसलिए विश्व शांति रक्षा के लिए प्रयत्न किए गए। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना इसी दिशा में किया गया एक प्रयास है। लेकिन जब भी कोई कठिन समस्या आ खड़ी होती है तो इस प्रकार की संस्थाओं की अनुपयोगिता भी स्पष्ट हो जाती है और हम यह अनुभव करते हैं कि यदि हम सचमुच विश्व शांति चाहते हैं तो हमें वर्तमान व्यवस्था ही बदल देनी होगी। लेकिन शांति के लिए उत्साहपूर्वक कार्य करने की दृष्टि से साम्राज्यवादी व्यवस्था को विदा देनी ही होगी। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीयतावाद को बढ़ावा देना होगा। साम्राज्यवाद की विरोधी विचारधारा अंतर्राष्ट्रीयतावाद है। यह सोच इस बात पर आधारित है कि पूरी मानवता सुरक्षित रहे। इसका उद्देश्य आत्मसम्मान और स्वशासनपूर्ण राष्ट्रों का एक ऐसा परिवार है जो समानता, शांति और आपसी सहयोग से एकता में बंधा हो। विश्व समाज में शांति रहे। महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर और जवाहरलाल नेहरू भी इसी सोच के आधार पर मानव समाज की स्थापना करना चाहते थे। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन इसी सोच का व्यवहारिक रूप है। वैसे कुछ लोग मानते हैं कि यह सोच आदर्शवादी है। साम्राज्यवाद को बढ़ाने और उपनिवेश की स्थापना में वाणिज्यवाद एक मुख्य कारक है। आमतौर पर आर्थिक राष्ट्रवाद का प्रयोग उन नीतियों के उल्लेख करने के लिए किया जाता है जिसका अनुसरण आधुनिक यूरोप के उदयमान राज्य कर रहे थे। वाणिज्यवादी विचारों में राज्य की अर्थव्यवस्था को सरकार द्वारा प्रोत्साहन दिए जाने, निरीक्षण किए जाने और संरक्षण दिए जाने पर बल दिया जाता था।
यह राज्य की शक्ति और राष्ट्रीय सरकार की क्षमता को बढ़ाने को प्रयास था। वाणिज्यवादी विचारों के अनुसार एक राज्य की शक्ति इसके पास उपलब्ध वास्तविक और परिकलनीय धन पर निर्भर करती है, जिसे सोने और चांदी जैसे बहुमूल्य धातुओं में ही व्यक्त किया जा सकता है। वाणिज्यवादी उपनिवेशों की भूमिका पर बहुत ज़ोर देते थे। एक प्रकार से हम ये भी कह सकते हैं कि वाणिज्यवाद काफ़ी हद तक औपनिवेशिक साम्राज्य के उभरने के परिणाम स्वरूप ही विकसित हुआ। वाणिज्यवादी उपनिवेश कई कारणों से महत्वपूर्ण थे। ये साम्राज्यवादी देश के विनिर्मित उत्पादों के लिए बाज़ार का काम करते थे और कच्चे माल को उपलब्ध कराते थे। उपनिवेश रोज़गार के क्षेत्र भी बन गए। ये उपनिवेश बनाने वाले देशों के व्यापार के महत्वपूर्ण आधार थे। इसी आर्थिक नीतियों के कारण साम्राज्यवादी देश उपनिवेशी देशों में औपनिवेशिक लड़ाइयाँ कर रहे थे। उदाहरण के लिए भारत में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच कई युद्ध हुए थे। यह युद्ध प्राकृतिक संसाधनों पर नियंत्रण करने के लिए हुए थे। वाणिज्यवाद की सोच उसके सामंतवाद में ही निहित है। अधिकतर साम्राज्यवादी देश विकसित देश बन गए। साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के ज़रिए अपने देश में पूंजी का संग्रहण किया और नई तकनीक के माध्यम से अपने को वर्तमान वैश्विक अर्थव्यवस्था में अग्रणी पंक्ति में खड़ा कर लिया। राष्ट्रवाद की चेतना के कारण नवोदित देशों पर प्रत्यक्ष ढंग से नियंत्रण रखना संभव नहीं था, इसलिए प्रत्यक्ष शासन से दूर अप्रत्यक्ष रूप से अपना नियंत्रण बनाए रखना चाहते थे। यह आर्थिक साम्राज्यवाद का ही संस्करण है, लेकिन अप्रत्यक्ष ढंग से। मार्क्सवादी चिंतन में वैश्वीकरण को साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के दृष्टिकोण से ही देखा जाता है। वैश्वीकरण पूंजीवाद का ही नया अवतार है। इसकी सोच में उपनिवेशवाद की मानसिकता ही है। यह सैनिक रूप से साम्राज्यवाद की स्थापना तो नहीं है, किंतु आर्थिक और सांस्कृतिक पक्ष में उपनिवेशवादी मानसिकता शामिल है। इनका कहना है कि 18वीं सदी से लेकर 20वीं सदी के दौरान साम्राज्यवादी देशों ने उपनिवेश देशों में पूंजी व तकनीकी प्रवाह को बढ़ावा देने पर बल दिया। इसके माध्यम से उपनिवेश देशों के संसाधनों का शोषण करने में सफल हुए। इस प्रक्रिया में साम्राज्यवादी देश उपनिवेशक देशों के शोषण के ज़रिए समृद्ध बनते गए और उपनिवेश आर्थिक गतिरोध और निर्धनता में डूबते गए। वैश्वीकरण को पश्चिमीकरण या अमेरिकीकरण मानने वाले विद्वान मूलतः वैश्वीकरण के आलोचक हैं। इनका मानना है कि वैश्वीकरण से उन देशों को अधिक लाभ मिल सकता है जो पूंजी से संपन्न और तकनीकी रूप से विकसित हैं।
अर्थात विकसित देश इससे अधिक लाभान्वित हो रहे हैं। इसके परिणाम में विकसित देशों की संस्कृतियों और मूल्यों का भी प्रभाव बढ़ रहा है। इसका विपरीत मत है कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया में पूरा विश्व शामिल है। स्थानीय संस्कृतियों और मूल्यों को भी बढ़ावा मिल रहा है। अंत में हम कह सकते हैं कि साम्राज्यवाद की शुरुआत यूरोप में वैज्ञानिक विकास, भौगोलिक क्षेत्रों के ज्ञान में विस्तार, राजनीतिक प्रभुत्व की भावना, औद्योगिक क्रांति और धर्म के प्रचार के साथ पनपा था। साम्राज्यवाद का स्वरूप विश्वव्यापी था। इसमें सभी शक्तिशाली देश शामिल थे। उसका मुख्य उद्देश्य था अधिक से अधिक धन का संग्रहण और भौतिक पदार्थों की प्राप्ति। लेकिन धीरे धीरे यह उपनिवेशवाद स्थापना का जरिया बना और सैनिक पक्ष निकलकर सामने आया। साम्राज्यवाद ने अपने को कई रूपों में व्यक्त किया। आज भी विकसित देशों के द्वारा विकासशील देशों पर नियंत्रण बनाए रखने की होड़ मची हुई है। यद्यपि इसका व्यवहारिक स्वरूप परिवर्तित हो गया है। इसी श्रृंखला के अगले व्याख्यान में हम उपनिवेशवाद के विषय में चर्चा करेंगे। आज जिन बिंदुओं पर हमने चर्चा की, वे इस प्रकार हैं। परिचय, साम्राज्यवाद का सैद्धांतिक पक्ष, साम्राज्यवाद के कारक, साम्राज्यवाद का ऐतिहासिक अवलोकन, साम्राज्यवाद के विभिन्न रूप, साम्राज्यवाद और अंतर्राष्ट्रीयतावाद, साम्राज्यवाद और वाणिज्यवाद, नव साम्राज्यवाद, वैश्वीकरण और साम्राज्यवाद। आज हम अपनी चर्चा को यहीं पर विश्राम देते हैं। आपकी सलाह और प्रश्न हमेशा आमंत्रित हैं। नमस्कार।